नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Teachinfo Smart में। दोस्तों, आज हम लोग इस वीडियो के माध्यम से अध्ययन करेंगे youthpublication बुक की। बुक में जो भी रेलवे के आए हुए प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हैं उनके बारे में। reasoning की बुक है, ये बहुत ही अच्छी बुक है और इसी से क्वेश्चन सब मैं करा रहा हूँ आपको। दो पार्ट अभी अपलोड हो चुका है। यदि आपने अभी वो वीडियो नहीं देखी है जो मैंने अपलोड किया हुआ है तो प्लेलिस्ट बनी हुई है, वहाँ से जा कर के आप देख सकते हैं। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आपको नेक्स्ट आने वाली वीडियोस का बेनिफिट मिल सके। तो शुरू करते हैं दोस्तों। 92 क्वेश्चन नंबर है ये। बिस्की का संबंध जो है डिस्टिलरी से है, तो ब्रेड का संबंध किससे होगा? आपको वीडियो को पॉज करना है, लगाने का प्रयास करना है। आप लगा ले जाएंगे तो आपका कॉन्फिडेंस लेवल जो है वो बढ़ेगा। अगर नहीं लगा पाएंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, मैं आपको बताऊंगा। तो आप, आशा करता हूं कि आपने वीडियो को पॉज किया होगा और पॉज करके लगाने का प्रयास किया होगा। बिस्की का संबंध डिस्टिलरी से है। जिस प्रकार से बिस्की का निर्माण जो होता है वो डिस्टिलरी में होता है, तो ब्रेड का निर्माण जो है वो कहाँ पर होता है? बेकरी में होता है। ठीक है, तो इसका ऑप्शन जो होगा ये ऑप्शन नंबर बेकरी में हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। एक समान संबंधों वाला सही विकल्प चुने। प्रोड्यूस का संबंध है बेस्ड से, तो कॉन्ट्रास्ट का संबंध कौन से शब्द से होगा? चार ऑप्शन दिया हुआ है, करेक्ट, कॉन्ट्राडिक्ट, मैच, अपोज, इन चारों में से कौन सा ऑप्शन होगा? तो इसमें प्रोड्यूस का अर्थ जो होता है वो होता है निर्माण करना, और इसका जो विलोम होता है यानी कि इसका जस्ट अपोजिट होता है वो बेस्ड होता है। तो कॉन्ट्रास्ट का जो अर्थ होता है वो होता है फ़र्क दिखाना, और इसका जो अपोजिट होगा वो होगा मैच। ठीक है, तो इसका आंसर नंबर जो ऑप्शन नंबर होगा वो बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। दिए गए विकल्पों में से शब्द चुने जो पहले युग्म के शब्दों की भांति आपस में संबंधित हों। ग्राम का संबंध ग्रेन से है, तो पाउंड का संबंध किससे होगा? चार ऑप्शन दिया हुआ है, इसमें से एक ऑप्शन आपको चूज करना है। वीडियो को पॉज करिए, लगाने का प्रयास करिए, लगा ले जाएंगे तो आपका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ेगा। तो दोस्तों ग्राम जो है वो चना को ग्राम बोलते हैं और ये अनाज से संबंधित है, तो पाउंड जो है वो वेट भार का प्रकार है, ठीक है। पाउंड जो है वो वेट का वेट का जो है प्रकार होता है, तो इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ऑप्शन जो हो जाएगा वो बी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, दी गई समरूपता के आधार पर दिए गए विकल्पों में से नहीं दिया गया जोड़ा ज्ञात करें, ठीक है। यानी कि फूट का संबंध टॉयज से है तो हैंड का संबंध कौन से शब्द से होगा, ठीक है। फूट जो है वो संबंधित है टॉयज से, तो हैंड का संबंध कौन सा शब्द होगा? थंब होगा, फिंगर्स होगा, पाम होगा, नेल्स होगा, इनमें से कौन सा ऑप्शन है? चूज करके आप एक बार कोशिश करिए। तो दोस्तों इसमें जो होगा वो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा आंसर इसका। और इसमें जो उंगली है वो जिस प्रकार से, सॉरी, जिस प्रकार से फूज, फूट जो है वो टॉय से संबंधित है, वैसे ही हैंड जो हाथ है वो जो है हाथ की उंगलियों से संबंधित है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, एवरेस्ट का संबंध पीक से है, तो यहाँ पर दो ऐसे ही जैसे एवरेस्ट और पीक संबंध रखते हैं, ऐसे इसमें से दो जो है अर्थ आपको दो शब्द ऐसे चुनने हैं जिनका आपस में वही संबंध हो जो कि एवरेस्ट और पीक से संबंध है, ठीक है। तो इसी प्रकार से आपको चूज करना है। तो इसका ऑप्शन नंबर जो है वो डी हो जाएगा। मैं बता देता हूँ ऐसा क्यों हो रहा है। देखो जो पीक होता है वो पीक मीन्स होता है चोटियाँ, ठीक है। चोटियाँ जो है वो पीक के लिए होती है और सबसे ऊंची चोटी को एवरेस्ट बोलते हैं, ठीक है। पीक माने चोटी और एवरेस्ट को सबसे ऊंची बोलते हैं, ऊंची चोटी जो है वो एवरेस्ट है। तो उसी प्रकार जो है ग्रह, ग्रह जो है प्लैनेट, प्लैनेट जो है सबसे बड़ा ग्रह जो है वो बृहस्पति है, जुपिटर बोलते हैं उसको, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, मोथ का संबंध जो है इंसेक्ट से है, तो माउस का संबंध कौन से शब्द से होगा? तो इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, रोडेंट से हो जाएगा। क्योंकि देखो इसमें ऐसा है कि जो मोथ है, मोथ का मतलब होता है कि तितली जैसा एक कीट होता ही है, और ये कीड़े का भी एक, एक वर्ग होता है, तो ये इंसेक्ट से संबंधित है। तो माउस जो है, माउस उसी प्रकार एक चूहा होता है, ठीक है। माउस जो है चूहा होता है, तो रोडेंट जो है एक कृतंक, कृतंक प्राणी होता है के वर्ग से संबंधित है। मीन्स कहने का ये है कि माउस और रोडेंट जो है ये दोनों सिमिलर ही वर्ग में आते हैं, इसीलिए संबंधित हैं। नाइट ब्लाइंडनेस का संबंध साइट से है, तो स्पीच का संबंध कौन से शब्द से होगा? देखिए नाइट ब्लाइंडनेस और साइट, तो ये सब नॉर्मल इंग्लिश के वर्ड हैं, ये आप लोग भी मैच कर सकते हो, प्रयास कीजिए, बिल्कुल आप कर पाएंगे। reasoning बहुत ही आसान आती है रेलवे में, कोई बहुत टफ लेवल की reasoning नहीं आती है, प्रयास करिए आप कर ले जाएंगे, ठीक है। तो वीडियो को पॉज करिए, लगाने का प्रयास करिए। इसमें जो ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, स्ट्यूटर हो जाएगा, ठीक है। स्ट्यूटर में क्या होगा कि इसमें जो है नाइट ब्लाइंडनेस मीन्स जो होता है वो होता है रतौंधी, ठीक है। तो इसका संबंध साइट से है, साइट मीन्स से होता है दृष्टि। उसी प्रकार जो इसका मतलब होता है रुक रुक कर बोलना, स्ट्यूटर करना, स्ट्यूट करना मतलब रुक रुक कर बोलना, और स्पीच का संबंध होता है भाषण से, ठीक है। तो ये दोनों उसी प्रकार संबंध। देखो ब्लाइंडनेस आँख से होता है, साइट दृष्टि होता है, तो उसी प्रकार से स्ट्यूटर और स्पीच का आपस में संबंध है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, यहाँ पर लिखा हुआ है सरकमवेंट का संबंध बाईपास से है, तो कॉम्प्रहेंसिबल का संबंध कौन से शब्द से होगा? तो इसमें चार ऑप्शन आपको एक चूज करना, एक सही होगा इसमें से। तो 99 का जो आंसर हो जाएगा वो आंसर नंबर ए हो जाएगा, अंडरस्टैंडेबल हो जाएगा, ठीक है, अंडरस्टैंडेबल हो जाएगा। जिसके बाद जिस प्रकार जो है सरकमवेंट जो है वो बाहर बाहर से निकल कर जाना होता है इसका मतलब, और इसका समान अर्थ जो होता है बाईपास होता है, मतलब कि जैसे बाईपास बाहर बाहर होके चले जाना, ठीक है। या शहर में आप एंट्री ना दी जाए आपको और शहर के बाहर से ही बाईपास आप निकल जाएँ, तो ये दोनों सरकमवेंट और बाईपास एक दूसरे के समानार्थी हैं। तो कॉम्प्रहेंसिबल जो है वो अंडरस्टैंडेबल का एक समानार्थी होगा, ठीक है, समझने योग्य होता है इसका मतलब। कॉम्प्रे कॉम्प्रहेंसिव मीन्स होता है कि जो है समझने योग्य, और अंडरस्टैंडेबल माने भी होता है समझने योग्य। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, हंड्रेड है ये। एवलेन एवलेंक जो है, एवलेंक का संबंध है आइस से, एवलेंक का जो संबंध है आइस से, तो वॉल्केनो का संबंध किससे होगा? तो चार ऑप्शन हैं, इसमें से एक ऑप्शन सही होगा, चूज करना है आपको। इसमें ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, लावा से संबंधित है। इसमें जो एवा एवालेंक है इसका मतलब होता है हिमस्खलन, और इसका संबंध है आइस से, तो हिम मीन्स बर्फ होता है, ठीक है। और जो वॉल्केनो है, वॉल्केनो का मतलब होता है ज्वालामुखी, तो ज्वालामुखी से क्या निकलता है? लावा निकलता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, यूएसए का संबंध है डॉलर, मतलब यूएसए में डॉलर चलता है, तो टर्की में क्या चलता है? ये आपका एक जीके का भी क्वेश्चन तैयार हो जाएगा, तो आप जो है कोशिश करिए आप लगा पाएंगे। 102 का जो ऑप्शन होगा वो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, इसमें लीरा होती है वहाँ की मुद्रा। और जो टेनिस है, टेनिस का संबंध कोर्ट से है, मतलब टेनिस जो है वो कोर्ट पे खेला जाता है। तो बॉक्सिंग कहाँ पे खेला जाएगा? बॉक्सिंग का जो संबंध होगा वो हो जाएगा बी नंबर, रिंग में बॉक्सिंग खेला जाता है। पहली जोड़ी में दिए गए शब्दों के समान विकल्पों में से संबंधित जोड़ी को चुनें। देखो यहाँ पर लिखा है कोक, कोक का संबंध जो है वो हैन से है, तो स्टैग का संबंध कौन से शब्द से होगा? तो इसमें ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, हिंद से होगा, क्योंकि ऐसा है ना, कोक जो है, कोक का संबंध फेमिनाइन जेंडर के अंतर्गत आता है, हेन, हेन माने मुर्गी, तो इन दोनों का संबंध हो गया। और स्टैग जो है, स्टैग का मतलब होता है हिरण, हिरण भी फेमिनाइन जेंडर में आता है, तो हिंद हिरणी हो गया, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। यहाँ पे लिखा हुआ है वेस्ट बंगाल का संबंध कोलकाता से है तो मेघालय का संबंध किससे होगा? देखिए वेस्ट बंगाल की जो राजधानी है वो कोलकाता है, मेघालय की राजधानी क्या होगी? ये भी एक जीके क्वेश्चन आपका बनेगा। तो इसका ऑप्शन ऑप्शन नंबर जो हो जाएगा इसमें ए हो जाएगा, शिलोंग जो है वो मेघालय की राजधानी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगर आज आर्टिफैक्ट जो है वो म्यूजियम का संबंध रखता है तो बुक्स का संबंध किससे होगा? ठीक है, तो ये 106 नंबर का जो ऑप्शन होगा वो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, लाइब्रेरी का संबंध होगा बुक्स से। और यहाँ पर मैं बता देता हूँ इसका डेफिनेशन क्या होगा। जिस प्रकार आर्टिफैक्ट जो है वो म्यूजियम से संबंधित है, म्यूजियम का मतलब होता है संग्रहालय, ठीक है, तो बुक्स का संबंध जो है वो किताबों से होगा, लाइब्रेरी में जो है पुस्तकालय में बुक्स होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, यहाँ पर लिखा हुआ है कंटेम्प्रेरी जो है वो हिस्टोरिक से संबंधित है, तो एंशियंट का संबंध कौन से शब्द से होगा? 107 नंबर जो होगा इसका आंसर हो जाएगा सी, मॉडर्न से संबंधित होगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो है ऐसा होगा कि इसका जो मतलब निकल रहा है, कंटेम्प्रेरी का मतलब होता है समसामयिक, समसामयिक होता है, और इसका जो विलोम विलोम शब्द होता है वो हिस्टोरिक होता है, ठीक है। और मॉडर्न का संबंध होता है एंशियंट के साथ में। देखो मॉडर्न जो होता है वो आधुनिक होता है और एंशियंट जो होता है वो प्राचीन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, यदि वोल्ट मीटर का संबंध वोल्टेज से है तो अमीटर का संबंध किससे है? यहाँ पर देख लीजिए ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, करंट इसका संबंध होगा, ठीक है। 108 नंबर का है तो इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। वोल्ट मीटर से वोल्टेज मापा जाता है और अमीटर से जो है वो विद्युत मापी जाती है, मतलब विद्युत धारा करंट मापा जाता है। तो यहाँ पर 109 को 109 नंबर आ गया है। कार का संबंध पेट्रोल से है तो लोकोमोटिव का संबंध कौन से शब्द से होगा इसमें? इसमें चार ऑप्शन दिया हुआ है, A B C D. Video pause करना है, लगाने का आपको प्रयास करना है, यदि आप लगा ले जाएंगे तो आपका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ेगा। इसमें ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा कोल, क्योंकि जिस प्रकार पेट्रोल ईंधन का इस्तेमाल कार में होता है उसी प्रकार कोल ईंधन का इस्तेमाल लोकोमोटिव में होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, शब्द का पहला जोड़ा एक निश्चित संबंध रखता है, दूसरे जोड़े को पूरा करने के लिए समान संबंध का शब्द प्राप्त करो। देखो रिवर का संबंध है बैंक से, तो सी का संबंध कौन से शब्द से होगा? तो इसमें ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, शोर से संबंधित होगा, क्योंकि जिस प्रकार नदी के तट को बैंक कहते हैं, ठीक उसी प्रकार सी के तट को शोर कहते हैं। जो सी का तट होता है उसे शोर कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उसी प्रकार का चयन कर, सॉरी, उस विकल्प का चयन करें जो तीसरे पद से उसी प्रकार संबंधित है जैसे दूसरा पद पहले से संबंधित है। फिश का संबंध, फिश का संबंध जो है वो सोल से है, तो गुड्स का संबंध किससे होगा? 111 नंबर का ऑप्शन जो आंसर जाएगा वो आंसर नंबर बी हो जाएगा, क्योंकि जिस प्रकार फिश का संबंध मछली के झुंड से है, ठीक है, सोल, सोल माने होता है मछलियों का झुंड, उसी प्रकार गुड्स माल का जो संबंध है वो स्टॉक भंडार से है, तो इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, वैकेंट का संबंध एम्प्टी से है। वैकेंट माने भी खाली होता है, एम्प्टी माने भी खाली होता है। कहने का आशय ये है कि दोनों एक दूसरे के समानार्थी हैं, तो सेड, सेडेड का मतलब क्या होगा? तो यहाँ पर इसका ऑप्शन ए हो जाएगा, क्योंकि जिस प्रकार से वैकेंट का अर्थ खाली होता है तो इसका समानार्थी मैंने बताया एम्प्टी होता है, और उसी प्रकार जो है सीडेड जो होता है, सीडेड मीन्स होता है शांत, और शांत का जो समानार्थी होता है वो काम होता है, काम मीन्स भी शांति होता है, शांत। उस विकल्प का चयन करें जिसका तीसरे शब्द से वही संबंध है जैसा कि दूसरे शब्द का पहले शब्द से है। लिखा हुआ लिसन, लिसन का जो है संबंध अंडरस्टैंड से है, तो रेस्ट का संबंध कौन से शब्द से होगा? इसमें ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, इसमें रेजुविनेट हो जाएगा, क्योंकि जो इसका डेफिनेशन में जाएगा, डेफिनेशन में इसका लिसन का संबंध अंडरस्टैंड से है, तो उसी प्रकार से रेस्ट माने होता है आराम करना, ठीक है, लिसन माने सुनना, अंडरस्टैंड माने समझना, और जो है रेस्ट का संबंध आराम करना, तो रेजुविनेट माने होता है तरोताज़ा होना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, उस विकल्प का चयन करें जो, जो जिसकी, जिसका तीसरा शब्द से वही संबंध है। मतलब कहने का ये है कि इरेडिकेट और डिस्ट्रॉय से संबंधित है, तो प्लेजर का संबंध, प्लेजर माने क्या होता है? प्रसन्न, आनंद होता है, ठीक है। तो 114 नंबर का जो आंसर जाएगा वो डी हो जाएगा, डिलाइट हो जाएगा। जिस प्रकार से एरेडिकेट का मतलब होता है जड़ से मिटाना, का समानार्थी है डिस्ट्रॉय, समाप्त करना, दोनों समानार्थी हैं ये। उसी प्रकार प्लेजर का होता है आनंददायक, तो इसका समानार्थी होता है डिलाइट, डिलाइट माने फिर खुशी, आनंद होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, बो का, बो का संबंध एरो से है, तो बुलेट का संबंध कौन से शब्द से होगा? तो इसमें ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, गन से हो जाएगा, क्योंकि गन में क्या लगती है? बुलेट लगती है, ठीक है। बो माने धनुष होता है, ठीक है। जिस प्रकार बो धनुष, जिस प्रकार जो है धनुष में बाण लगाया जाता है, एरो माने जो है बाण होता है, तो गन का संबंध जो है बुलेट से होता है, क्योंकि जो गन होती है गन में बुलेट लगती है, गोली लगती है। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा लेफ्ट, लेफ्ट का राइट से संबंधित है, एक दूसरे का अपोजिट जा रहा है, लेफ्ट मीन्स राइट, ठीक है। वर्टिकल है तो फिर उसका दूसरा क्या होता है? हॉरिजॉन्टल होगा, ठीक है। 116 का जो ऑप्शन होगा वो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट।